खेती से जुड़ी रोचक जानकारियों के बारे में जानने के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें आप अपने सुजाव हमारे कमेंट सेक्षन में भेज सकते हैं जिद्री जी को यहां पर अवार्ड मिला और इसमें आपने क्या अलग किया उसका नाम मैंने रखा वीशिक्स और साइद उत्तर प्रदेश मोस्त प्रिजाती का कोई धान नहीं है इसलिए हमको यह वार्ड मिला है और मैं जैविक खेती करता हूँ काला नमक धान की खेती करता हूँ और पराली जलाने के लिए मैंने बहुत प्रियास किया कि कोई जलावे ना धर्ती की उपज बढ़ाते रहें जिससे हमारे स्वास्ते पर असर पड़ता है क्यमिल का उपीयोग बहुत कम करें आताकि जैविक खेती में करता हूँ इसलिए हमारे उपज بين और हमारी स्वास्ते में कोई कि ऱ्हाफा होता है आपने बढ़ाया कि जैसे आपने धान की एक नई किस्त करी है तो वो किस्म क्या वो जैसे देसी बीजो का ऐसा माना जाता है कि वो उसी एरिया के लिए होते हैं आप उसको दूसरे एरिया में नहीं कर सकते हैं लेकिन उसकी हाइट में दिखा दूँ तो छे फुट उची हो गई थी इतनी इतना जबरतस्त मेरा खेट था तो उसको मेरे खेट का बदल दिया तो उसकी सो संटीमेटर मैंने आई आराई को चिठी भी लिखा है कि उसकी गुनत्ता को जांच करके हमको पताया है ताकि मैं उसको काफी नुकसान होता है तो उसमें आपने इस तीज को कैसे बचाने मैंने अपने आउस कर दिया लेटर दे करके किसानों को कि भाई देखिए मेरे पास ट्रक्टर टाली प्रिशर टाली है इसको आप ले जाओ कि उबल उसमें अपनी पराली अपने खित से अटाने के के लिए लोड कर दो मैं आपके खित से अठा दूँगा और एक नमबर डीकमपोसर है उसका भी अगर चाहे तो आपके खित में में परियोग करके कोई चार शाही दिन में उसको डीकमपोस कर दूगा आपको हटाने जलाने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी ये काफी अच्छ की चीज भी आपने आप आप यह दिक्र किया था वो क्या था विज और इसके धन की पीज के इलावा और आपने कघिक करते हैं उसका चाहळे बहुत खुस्बू है इसमें जैवी खेती हम करते हैं इसमें जैवी रसाइनी का उपएयों कीटना सा को परियोग नहीं करते हैं इससे उसकी गुनत्ता बढ़ी रहती है और हमारे स्वास्त के लिए बहुत अच्छा है उसका चाहल खुस्बूदार है आप चाहें तो मेरे देख सकते हैं तो पहला वार्ड मिला है या इससे पहले भी आप अधर आदरा चुके हैं अधर नहीं लेगि इसके पहले मुझे बह करने के लिए इनको बिल्कुल आप भी बढ़ाई दे सकते हैं और हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि क्या हम और अलग लग टॉपिक्स पे इस साल मैंने बारा किस्म की नई वराइटी का चैन किया है जो नए कभी आपको दिखाई ने दे रहे उसमें मैं चैन किया हम अगले साल ये मंच पर आ जाएगा धान की परदा थी तो हम अगले साल भी इनका वेट करेंगे और आपको किसान आफ इंडिया पे जल्द फिर से मिलाएंगे हमारे विजे इंदरपाल जी से किसान आफ इंडिया के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिया हुआ सब्सक्राइब बटन दबाएं और किसान आफ इंडिया से जुड़े सभी अपडेट्स को पाने के लिए बेल आइकॉन दबाना ना भूलें